जय हिंद दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे average का क्वेश्चन और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। तो चलिए देखते हैं, पहला स्टार्ट करते हैं average. ये होता है औसत। सबसे पहले जान लेते हैं कंजुकेटिव नंबर क्या होता है, क्रमागत संख्या क्या क्या होता है। जैसे average निकालना हो तो one two three four five मान लेते हैं, इसका average पूछा है तो average इधर से दो हटा लेंगे, इधर से दो हटा लेंगे, ये जो बीच में बचा वही average हो जाता है। अगर इसको टोटल को भी जोड़ेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा पंद्रह, और ये नंबर कितना हो गया एक दो तीन चार एक पाँच, पाँच से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा तीन। तो ये क्रमागत संख्या हो गया, सिंपल क्रमागत संख्या। अब देखिए, अब निकालते हैं even even consecutive number, consecutive number ये क्या होता है, समक्रमागत संख्या, समक्रमागत संख्या। ये समक्रमा क्रमागत संख्या जैसे दो चार छः आठ दस। तो अगर इसका पूछेगा कि average क्या होगा, तो इधर से दो हटा लेंगे, इधर से दो हटा लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा समक्रमागत संख्या होगा और यही average हो जाएगा, यही क्या हो जाएगा औसत होगा, ये औसत होगा। तो चलिए और एक समझ लेते हैं, जैसे इवन, इवन हो गया, ऑड, ऑड पूछेगा, जैसे एक तीन पाँच सात और ये नौ, तो इधर से दो हटा लेंगे, इधर से दो हटा लेंगे, ये हो जाएगा क्या, औसत हो जाएगा। तो चलिए अगला देखते हैं आगे, अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। और क्वेश्चन देखने से पहले अभी और थोड़ा सा जान लेते हैं, दो अभी छूट गया, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः। अब देखिए इधर से भी तीन हटा लेंगे, इधर से भी तीन हटा लेंगे, बीच में तो कुछ नहीं बचा, तब इसका आंसर कैसे होगा, ये बीच वाला हो जाएगा। बीच वाला क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, या तो इसको भाग दे, जोड़ के दो से भाग देंगे तो यही आ जाएगा। जैसे और यहाँ पे जान सकते हैं दो चार छः आठ दस बारह, यहाँ भी अगर तीन इधर से हटाएंगे, तीन इधर से हटा लेंगे, तो बीच में कुछ नहीं बचा, तो यहाँ बीच में क्या होगा सात होगा, या तो ये दोनों को जोड़ लेंगे चौदह आ जाएगा और दो से भाग देंगे तो सात हो जाएगा। तो इस प्रकार से जान सकते हैं। तो चलिए ये क्वेश्चन को बनाते हैं, ये वाला क्वेश्चन। अब क्वेश्चन नौ क्रमागत संख्या का औसत इक्यासी है, इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। तो सबसे पहले ये इक्यासी जो है ये क्या हो जाएगा बीच में होगा, बीच में होगा क्योंकि औसत है। इधर चार होगा क्योंकि नौ संख्या क्रम क्रमागत है, तो एक दो तीन चार, इधर भी चार, एक दो तीन चार। पूछा क्या है सबसे बड़ी संख्या, तो इधर आ जाएगा बिरासी तिरासी चौरासी और ये हो गया पचासी। यही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगर छोटी पूछता तो इधर पीछे चल जाते और यहाँ पे जो सबसे छोटी आता वही आंसर होगा। अगर दूसरा सबसे बड़ा पूछता तो चौरासी होगा। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये इसको फार्मूला से भी बना सकते हैं, अगले पार्ट में बताएंगे फार्मूला। पहले यहाँ पे सबसे आसान ट्रिक बता रहे हैं बिना फार्मूला का बनाने के लिए। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखते हैं, सात क्रमागत संख्याओं का औसत सत्ताईस है, इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। देखिए औसत जो है वह क्या हो जाएगा बीच में होगा, सात क्रमागत, इधर तीन हो जाएगा एक दो तीन और इधर भी तीन, एक दो तीन। अब ये सात पुर गया, ये क्या हो गया, ये औसत हो गया, ये औसत हो गया, average हो गया।
अब देखिए पूछा क्या है, सबसे बड़ी, तो इधर बढ़ेंगे अट्ठाईस, उनतीस और ये हो गया तीस, तो बड़ी संख्या पूछा है, आंसर हो जाएगा तीस, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगर इसको फार्मूला से बनाना चाहते हैं तो चलिए एक बता देते हैं फार्मूला। ये होता है average plus N minus one by two. Average कितना दिया है, औसत कितना दिया है, सत्ताईस, तो इस जगह लिखेंगे सत्ताईस, एन माइनस वन तो सात क्रमागत है तो यहाँ पे लिखेंगे सात, सात में एक घटा लेंगे और दो से भाग दे देंगे, ये कितना आ जाएगा छः, छः को दो से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा तीन, सत्ताईस प्लस तीन को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा तीस। तो देखिए तीस कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। चार क्रमागत संख्याओं का औसत उन्नीस है, तदनुसार उनमें से दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या। देखिए औसत कितना दिया गया उन्नीस, चार कर-, क्रमागत है तो इधर एक दो, इधर दो, इधर भी दो होना चाहिए, एक दो। अब देखिए सम संख्याओं का है, यहाँ पे ध्यान से देखिए सम संख्याओं का, यहीं पे ध्यान देना है, सम संख्या है। उन्नीस के बाद सम संख्या कौन हो जाएगा, बीस होगा, बीस के बाद बाईस होगा, इसके पहले अठारह, अठारह के पहले सोलह होगा, ये सम संख्या होगा और ये औसत है। अब पूछा क्या दूसरी सबसे बड़ी, दूसरी सबसे बड़ी कौन हो जाएगा बीस, अगर सबसे बड़ी पूछता तो बाईस होता है, दूसरा सबसे बड़ा पूछा है तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं चार क्रमागत सम संख्या का औसत पंद्रह है, तदनुसार उसमें दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या, औसत कितना दिया गया पंद्रह दिया है, ये average है, लेकिन यहाँ पे ध्यान देना है सम संख्या का है, तो इधर एक दो तीन चार, चार हो गया। अब देखिए पंद्रह के बाद सम संख्या कौन हो जाएगा सोलह, सोलह के बाद अठारह और इसके पंद्रह के पहले चौदह, चौदह के पहले बारह। अब पूछा क्या है सबसे बड़ी, दूसरी सबसे बड़ी, तो दूसरा सबसे बड़ा कौन हो जाएगा सोलह, आंसर आ जाएगा सोलह। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, A B C D E F G क्रमिक सम संख्या है, जे के एल एम एन क्रमिक विषम संख्या है, उन सभी संख्याओं का औसत कितना होगा। तो सबसे पहले ऊपर वाला लिख लेते हैं A B C D E F और जी, तो इसका औसत क्या हो जाएगा, इधर से तीन हटा लेंगे, इधर से भी तीन हटा लेंगे, कौन आ जाएगा डी आ जाएगा, इसका औसत डी आ गया। अब ये वाला का लिख लेते हैं जे के एल एम एन। अब देखिए इसका औसत क्या होगा, इधर से दो हटा लेंगे, इधर से दो हटा लेंगे, तो ये कौन सा बच जाएगा एल बच जाएगा, तो ये औसत हो जाएगा एल। अब दोनों संख्या का पूछा है, दोनों संख्या का औसत, तो L plus D by two, यही आंसर आ जाएगा औसत, ये दोनों का औसत आ जाएगा, कॉमन औसत, तो यही एल प्लस डी आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, लगातार पांच संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली दो संख्याओं को भी लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। तो सबसे पहले मान लेते हैं एक दो तीन चार पाँच, पांच संख्या, इसका औसत क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा, इससे दो और बढ़ा लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। अब इसका औसत क्या होगा, यहाँ से तीन हटा लेंगे, इधर से भी तीन हटा लेंगे, ये औसत आ गया चार।
चार और तीन में अंतर कितना है, एक का, यही एक हो जाएगा। औसत मान लेते हैं, ये इसको एक ए मान सकते हैं, ए बी सर करके मान लेंगे। तो अंतर कितने का, एक का आ रहा है, तो ए प्लस क्या आ जाएगा आंसर, एक, ए प्लस ए आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अब देखिए इससे भी आसान ट्रिक क्या है, अब यहाँ पे नोट्स में लिख सकते हैं, नोट्स में लिख सकते हैं कि जितना भी नया नंबर होगा, यहाँ लिख लेते हैं, जितने भी नए नंबर को अगर शामिल कर रहे हैं, शामिल कर रहे हैं या लिया जा रहा है, तो क्या कर रहे हैं, उसको कर रहे हैं तो उसको दो से भाग देंगे और वही आंसर हो जाएगा, वही आंसर होगा। अब देखिए कितना अगला संख्या ले रहा है, दो नंबर ले रहा है, यहाँ पे दो संख्या को और भी आगे नया नंबर ले रहा है, तो दो को दो से भाग दे देंगे, कितना आ जाएगा एक, और ए इसको मान लेते हैं ए, तो ए प्लस ए आंसर आ जाएगा। आसानी से इसको ये याद रखना होगा, ए प्लस ए आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आगे भी ऐसा जब भी सवाल आएगा तो डायरेक्ट जितना भी नंबर को शामिल किया जाएगा उसको दो से भाग दे देंगे और उसमें से ए जोड़ लेंगे, आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, लगातार 233 संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली 22 संख्याओं को भी लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। तो ट्रिक बता चुके हैं, देखिए ये 233 संख्या, इसका औसत कितना दिया है, ए दिया है। अब अगला कितना संख्या ले रहा है, 22 संख्या, तो इसको क्या करेंगे, 22 को क्या करना होगा, दो से, ये ट्रिक है, दो से भाग देंगे कितना आ जाएगा ग्यारह। अब ए प्लस ग्यारह कर लेंगे, यही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं लगातार तिहत्तर संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली तेरह संख्याओं को भी लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। देखिए तिहत्तर संख्याओं का औसत कितना दिया है, ए दिया है, और अगली तेरह संख्याओं का, तो क्या करते थे, ट्रिक क्या है, दो से भाग देने का, तो तेरह को दो से भाग देंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव हो जाएगा। अब क्या करना है, ए प्लस ये सिक्स पॉइंट फाइव कर लेंगे, यही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, लगातार पांच सम संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली दो संख्याओं को भी लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। देखिए इसमें गलती भी कर सकते हैं क्योंकि ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तब। देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, सम संख्याओं का, तो पांच कम सम संख्याओं का औसत पूछा ए, तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, औसत संख्या पांच संख्या मान लेते हैं, दो चार सम संख्या छः आठ और ये दस, दो दो चार एक पाँच। अब इसका औसत देखिए ये कितना आ गया, छः आ गया। अब दो संख्या और आगे बढ़ा लेंगे, दो चार छः आठ दस बारह और चौदह। अब देखेंगे इसका औसत कितना आ गया, तीन इधर से हटा लेंगे, तीन इधर से, ये कितना है आठ, तो आठ में छः घटा लेंगे कितना आ जाएगा दो। तो आंसर क्या होना चाहिए, ए टोटल का क्या माने है ए, तो ए प्लस टू होना चाहिए आंसर, यही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। एग्जाम्पल से भी ये अपने से भी बना के देख सकते हैं, यही होगा, ना कि ए प्लस ये यहाँ पे जो बोला है जैसे करते थे दो से भाग दे देते थे, थे ए प्लस वन, ये क्या हो जाएगा, ये गलत होगा क्योंकि यहाँ पे सम संख्या का पूछा है इसलिए ये तरीका नहीं होगा।
ये होगा और ए प्लस टू आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लगातार 233 सम संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली 22 संख्याओं को भी लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। ध्यान देना है, यहाँ सम संख्याओं का औसत पूछा है और ये 22 है, तो यहाँ से यहाँ कितना है, ये दिया है, ए दिया है। अब ध्यान देना है, इसमें नोट्स लिख सकते हैं कि जितना भी सम संख्या में शामिल किया जा रहा है संख्या, वही संख्या जोड़ लेंगे, आंसर हो जाएगा। तो नोट्स में लिखेंगे कि जितने भी जितने भी नए नंबर को शामिल किया जा रहा है, शामिल किया जाए तो उसे जोड़ लेना है, जोड़ लेना है, वही आंसर होगा, वही आंसर होगा। तो क्या करना है, कितना संख्या ले रहा है, बाईस ले रहा है, तो ए प्लस बाईस हो जाएगा, यही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लगातार तिहत्तर विषम संख्या का औसत ये है, यदि अगली तेरह संख्याओं को भी लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। तो इसके लिए वही करना है, देखिए कितना संख्या शामिल कर रहा है, तेरह, तो क्या करेंगे, ए प्लस तेरह लिख लेंगे, यही आंसर हो जाएगा, ए प्लस तेरह आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम से आरंभ होने वाले पांच क्रमिक पूर्णांकों का औसत एन है, तदनुसार एम प्लस टू से आरंभ होने वाले छह क्रमिक पूर्णांकों का औसत क्या होगा। तो देखिए मान लेते हैं एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये क्रमिक संख्या है और ये एम से स्टार्ट हो रहा है और ये दोनों इधर से हटा लेंगे, इधर से हटा लेंगे, औसत कौन सा हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तीन जो होगा ये एन के बराबर है, एन के बराबर थ्री है। अब देखिए यहाँ से एम प्लस टू से आरंभ होने वाले क्रमिक संख्याओं का पूर्णांकों का औसत क्या होगा। अब तीन से स्टार्ट करेंगे, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, तो इधर से ये छः संख्या हो गया, इधर से तीन हटा लेंगे, इधर से भी तीन हटा लेंगे। अब देखिए ये बीच में कुछ नहीं है, तो क्या करना है, या तो ये दोनों को दो से जोड़ के दो से भाग दे सकते हैं या पाँच दशमलव पाँच आएगा। अब देखिए ऑप्शन में पाँच दशमलव पाँच नहीं है, तब क्या करेंगे, ऑप्शन में मान रखना है, एन का मान रखेंगे। देखिए दो गुना तीन प्लस पाँच बाय टू, तो छः पाँच ग्यारह हो जाएगा और दो से भाग दे देंगे, कितना आ जाएगा, पाँच दशमलव पाँच आ रहा है। तो ऑप्शन ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि छह क्रमिक सम संख्याओं का औसत 25 है तो उनमें सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना होगा। ध्यान देना, यहाँ सम संख्या पूछा है, औसत कितना है 25, तो ये औसत क्या होता है, बीच वाला होता है। कितना संख्या है, छह संख्या है, तो इधर एक दो तीन, इधर भी तीन, एक दो तीन, छह संख्या हो गया। और ये औसत है क्या, ये औसत सम संख्या का है, तो इधर 25 के बाद सम संख्या कौन हो जाएगा, 26, 26 के बाद 28, 28 के बाद 30, और इसके पहले 24, 24 के पहले बाईस और बाईस के पहले बीस। अब सबसे बड़ा और सबसे छोटा, सबसे छोटा ये बीस हो गया और सबसे बड़ा कौन हो जाएगा? तीस। तो तीस में बीस घटा लेंगे, अंतर यही पूछा है तो दस आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि आठ क्रमिक सम संख्याओं का औसत एक सौ सत्ताईस है तो उनमें सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना होगा? देखिए यह सम संख्या है, ध्यान हमेशा देना है, क्वेश्चन को सही से पढ़ना है। तो आठ क्रमिक संख्या का औसत कितना है? एक सौ सत्ताईस है, एक सौ सत्ताईस है। अब इधर कितना? एक दो तीन चार, इधर भी चार होगा, एक दो तीन चार, सम संख्या। इसके पहले एक सौ अट्ठाईस, इसके बाद एक सौ तीस और एक सौ बत्तीस और एक सौ तैंतीस, एक सौ चौंतीस होगा, एक सौ तैंतीस नहीं, सम संख्या पूछा है। अब देखिए इसके पहले कितना हो जाएगा? एक सौ छब्बीस, एक सौ चौबीस और एक सौ बाईस और एक सौ बीस, दोनों का अंतर। अब देखिए एक सौ बीस और एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीस माइनस एक सौ बीस घटा लेंगे चार और ये कितना आ जाएगा? चौदह। आंसर है ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अब देखिए ये ट्रिक से और करके नोट्स में लिख सकते हैं, नोट्स करके लिखेंगे। यहाँ पे जितना भी संख्या है, आठ क्रमिक संख्या है, तो यहाँ पे लिखेंगे जितना भी संख्या उसमें से एक घटाएंगे, जितने भी नंबर है उसमें से उसमें से एक घटा घटा कर मल्टीप्लाई करना है दो से, गुना करना है, गुना करना है दो से, यहाँ से लिखेंगे दो से। जैसे यहाँ पे कितना आठ है तो आठ में ऊपर लिख लेते हैं, आठ में एक घटा लेंगे कितना जाएगा सात, और सात को दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे चौदह आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। ये ट्रिक से याद रखेंगे, यहाँ पे जितना भी संख्या एक घटाएंगे दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे, आसानी से आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं और इसके पिछला क्वेश्चन को भी इसी तरह से बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि छह क्रमिक संख्याओं का औसत एक सौ अट्ठाईस है तो उनमें सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना होगा? तो ट्रिक बता चुके हैं कितना, यहाँ पे जितना भी संख्या उसमें से एक घटा लेंगे, छः है तो छः में एक घटा लेंगे कितना जगह पाँच। अब क्या करना है, दो से मल्टीप्लाई करना है, दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना जगह दस। दस देखिए ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगर कुछ नहीं आता है तब वहाँ पे पीछा पीछे जाके देख सकते हैं, ट्रिक बता चुके हैं कैसे बनाना है। ये एक सौ अट्ठाईस है, उसके बाद इधर तीन, इधर वे तीन जाएगा और सबसे बड़ी और सबसे छोटी का अंतर निकालेंगे, आंसर आ जाएगा दस। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखते हैं, यदि A B C D E F पांच क्रमिक विषम संख्या है तो उनका औसत कितना होगा। मान लेते हैं विषम संख्या कोई भी मान लेंगे, एक तीन पाँच सात कितना है, पाँच है, दो दो चार एक पाँच एक, यहाँ पाँच हो गया नौ। अब इसमें से इसको क्या है, ए मान लेते हैं, ए मान लेते हैं। अब देखिए इधर से दो हटा लेंगे, इधर से दो हटा लेंगे, औसत यहाँ पे क्या क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। उनका औसत कितना होगा, अब देखिए एक और पाँच का अंतर देखेंगे, एक जो है ये पाँच का अंतर देखेंगे, ये दोनों का अंतर कितना है, चार का, तो यही आंसर हो जाएगा, ए प्लस चार आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लगातार तीन सम संख्याओं का योग इन तीन सम संख्याओं के औसत से अट्ठाईस अधिक है, फिर इन तीन संख्याओं में सबसे छोटी संख्या क्या होगी। देखिए पहले तीन संख्या सम संख्या मांगे मानेंगे, दो चार दो चार छः। अब इसका टोटल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बारह, यहाँ से ये टोटल हो गया। इसका औसत क्या होगा, इधर से एक हटाएंगे, इधर से एक, ये बीच वाला तो चार हो गया औसत। अब ये दोनों का अंतर कितना है, आठ का, लेकिन अंतर बोल रहा है आठ नहीं अट्ठाईस अधिक है, यहाँ से अट्ठाईस अधिक है, तो इस जगह लिखेंगे अट्ठाईस। इससे कितना गुना भाग देके देखेंगे तो अट्ठाईस बटे आठ गुना ज़्यादा है, तो क्या करेंगे चार का अट्ठाईस बटे आठ, तो चार दूना आठ और ये आ जाएगा चौदह। ये क्या आ गया, औसत आ गया। अब ये औसत आ गया, इसमें से सबसे छोटा पूछा है तो ये बीच वाला आ गया औसत चौदह, चौदह के बाद सोलह और सोलह के पहले कितना आ जाएगा, ये बारह आ जाएगा, क्योंकि तीन संख्याओं में सबसे छोटी ये औसत हो गया और ये औसत हो गया, सबसे छोटी पूछा है तो आंसर होगा बारह। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखते हैं लगातार पांच सम संख्याओं का योग इन पांच सम संख्याओं के औसत से अड़तालीस अधिक है, फिर इन पांच में से सबसे छोटी संख्या क्या होगी। तो पांच सम संख्या दो चार छः आठ चार और हो गया दस, पांच सम संख्या हो गया। अब देखिए ये टोटल को टोटल को जोड़ लेंगे, छः चार दस, दस दस बीस, दस तीस, ये हो गया टोटल कितना, तीस हो गया। अब इसका औसत निकालना है, तो औसत कैसे निकालते हैं, ये बीच वाला हो जाएगा, इधर से दो हटा लेंगे, इधर से भी दो हटा लेंगे, औसत कौन सा हो जाएगा, छः आ गया। अंतर देखिए यहाँ से कितना है, चौबीस का अंतर है, ये आ गया चौबीस का अंतर। अब क्या करना है, अड़तालीस अधिक है तो चौबीस नहीं अड़तालीस अधिक, तो यहाँ अड़तालीस, चौबीस से कितना गुना, दो गुना ज़्यादा, तो ये छः का भी दो गुना, ये आ गया बारह। ये क्या हो गया, औसत संख्या हो गया। यहाँ लिख लेते हैं बारह। अब इसमें से पाँच फिर बढ़ना है, पाँच सब, इनमें से पाँच में से सबसे छोटी संख्या बारह के बाद चौदह, सोलह और इधर कितना आ जाएगा, ये हो गया दस और इधर आठ, सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी कौन आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो आठ देखिए ऑप्शन नंबर बी है आंसर, बी सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पच्चीस लगातार विषम पूर्णांकों का औसत पचपन है, इनमें से सबसे अधिक पूर्णांक कौन सा हो जाएगा। देखिए ये पच्चीस का average क्या दिया है, पचपन दिया है। अब इसमें से क्या करना है, पच्चीस में एक घटा लेंगे, पच्चीस में एक घटा लेंगे कितना आ जाएगा? चौबीस। अब चौबीस को ये दोनों नंबर को जोड़ लेंगे तो आंसर आ जाएगा पाँच चार नौ पाँच दो सात, कितना आ जाएगा? Seventy nine. Option number A सही आंसर है। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।